दोस्तों, जब हम किसी भी काम को जी जान लगा के करते हैं और फिर भी उस काम में अगर हमें सफलता नहीं मिलती है तो हमें समझ में नहीं आता कि आखिर हम करें तो करें क्या। कुछ ऐसा ही सिचुएशन आप में से काफी सारे सब्सक्राइबर्स के साथ होगा जो अपने चैनल पे मेहनत तो बहुत कर रहे हैं, हर एक ट्रिक आजमा के देख ली, फिर भी उन्हें रिजल्ट नहीं मिल रहा है, फिर भी वीडियो पे views नहीं जा रहे हैं, काफी डीमोटिवेट फील कर रहे हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये नहीं बताने वाला हूं कि आप ये ट्रिक लगाओ, वो ट्रिक लगाओ, आप ऐसे करो वैसे करो, ये चीजें करो वो चीजें करो, इन सारे चीजों के बारे में बात नहीं करूंगा, बल्कि इस बारे में बात करूंगा कि आखिर जब आप काम कर रहे हो, जी जान लगा के मेहनत कर रहे हो, फिर भी आपको सफलता नहीं मिल रही है, तो आपको कौन से वो सवाल हैं जो पहले खुद से पूछने हैं, और उन सवालों के जवाब अगर आपने खुद से पूछ लिए और आपको जवाब मिल गया तो आपको सक्सेसफुल होने से कोई नहीं रोक सकता। और दोस्तों, ये सवाल मैंने नहीं उठाए, ये सवाल खुद YouTube ने उठाए हैं, जो कह रहा है कि अगर आपको सफलता नहीं मिल रही है तो ये सवाल आप खुद से पूछिए। चलिए अब आपको वो सवाल दिखाते हैं कि वो सवाल क्या है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले इंस्टाग्राम को ओपन करूंगा, जो कि YouTube का YouTube creators India का ऑफिशियल पेज है, उसे यहाँ पे ओपन करता हूँ। और ये पोस्ट देख सकते हैं दोस्तों, कुछ दिन पहले यहाँ पे YouTube ने डाला है। अब यहाँ पे दो मैट्रिक्स आपको नजर आ रहे होंगे, मतलब कि दो ग्राफ नजर आ रहे होंगे। पहला ग्राफ जो है वो छोटा है और दूसरा ग्राफ जो है वो बड़ा है। मतलब दूसरे ग्राफ का मतलब है ज्यादा सक्सेस और पहले ग्राफ का मतलब है कम सक्सेस। तो यहाँ पे पहले ग्राफ में क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे ध्यान से पढ़िए। When you only focus on matrix, जब आप सिर्फ और सिर्फ मैट्रिक्स पे फोकस करते हैं, मतलब इस चीज पे फोकस करते हैं कि मैं ग्रो कैसे होऊंगा, ग्रो कैसे होऊंगा, ग्रो कैसे होऊंगा, तब आप ग्रो नहीं होते हैं। बल्कि when you focus on the matrix, absorb pattern and what your audience like. जब आप काम कर रहे होते हैं तो आपको सिर्फ लगता है कि मैं सिर्फ ग्रोथ के बारे में सोचूंगा कि कैसे ग्रो होगा, कैसे ग्रो होगा, कैसे ग्रो होगा, तो मैं ग्रो हो जाऊंगा। जबकि ये आपको नहीं सोचना होता है। आपको क्या सोचना होता है, मैट्रिक के बारे में तो सोचना ही होता है, ग्रोथ के बारे में सोचना होता है, लेकिन उसके साथ साथ आपको एब्जॉर्ब करना होता है कि आखिर क्या चीजें मार्केट में चल रही हैं, क्या चीजें यूट्यूब पे चल रही हैं, जिन चीजों को हम एब्जॉर्ब करके इंप्लीमेंट कर सकते हैं। दूसरी चीज पैटर्न, आखिर इस कैटेगरी का क्या पैटर्न है। मान लीजिए कि आप ब्लॉगिंग कर रहे हैं, ब्लॉगिंग में क्या चीजें वायरल हो रही हैं, क्या चीजें लोग बना रहे हैं जिससे उनके वीडियो पे व्यूज जा रहे हैं, उस पैटर्न को समझना जरूरी है। अगर आप टेक पे काम कर रहे हैं तो उस पैटर्न को समझना जरूरी है। अगर आप कुकिंग पे काम कर रहे हैं तो कुकिंग पे क्या चीजें वायरल हो रही हैं वो पैटर्न समझना जरूरी है। तीसरी चीज, what your audience like.
मतलब कि आपके कैटेगरी का जो चैनल है उस कैटेगरी में जो बड़ा चैनल है वो किस तरीके के वीडियोस डाल रहा है जिससे कि उसके ऑडियंस ज़्यादा से ज़्यादा उस पर वीडियोस को देख रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा उस पर इंगेजमेंट हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा उस पर ट्रैफिक आ रहा है, वो कौन सा कंटेंट है। तो उस कंटेंट के बारे में आपको सोचना जरूरी है कि मेरी ऑडियंस किस तरीके के कंटेंट को लाइक कर रही है। तो अगर आप इन चीज़ों के बारे में सोचते हैं तब आपकी एक्चुअल ग्रोथ बढ़ती है, एक्चुअल ग्राफ ऊपर जाता है। ये नहीं कि अगर मैं हमेशा सोच रहा हूँ कि मैं सक्सेस कैसे होऊंगा, सक्सेस कैसे होऊंगा, तो मैं लाइफ में कभी सक्सेस नहीं हो पाऊंगा। मुझे ऑब्जर्व करना होगा कि मैं मान लो मैं पढ़ाई कर रहा हूँ, ठीक है, अब मुझे एग्जाम देना है, मुझे एग्जाम को क्रैक करना है और मुझे कुछ बनना है लाइफ में, मान लो ऑफिसर बनना है, तो मुझे पहले ये सोचना होगा कि आखिर मैं किस तरीके से पढ़ाई करूंगा, किस पैटर्न से पढ़ाई करूंगा, कौन सी बुक्स पढ़ूंगा जिससे कि मैं जो है एग्जाम में अच्छा कर सकता हूं। उसके बाद ही आप बन पाएंगे, ना कि सिर्फ अगर आप ये सोचे कि कैसे ग्रो होंगे, कैसे ग्रो होंगे, कैसे ग्रो होंगे, तो आप ग्रो हो पाएंगे। ये तो हो गई पहली चीज। अब आपको दूसरी चीज समझाता हूं जो कि यहाँ पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Question to ask yourself before starting a podcast on YouTube. यहाँ पे जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि क्वेश्चंस जो आपको खुद से पूछने हैं वो यहाँ पे YouTube ने लिखा है question to ask yourself, मतलब कुछ यहाँ पे सवाल हैं जो आपको खुद से पूछना है before starting a podcast on YouTube. मतलब YouTube पे कोई भी वीडियो बनाने से पहले आपको जो सवाल है वो क्या पूछना है आपसे, यहाँ पे ध्यान से देखिए। Who is your viewer? सबसे पहले आपको देखना है कि अगर मैं YouTube से रिलेटेड वीडियो बना रहा हूँ, YouTube से रिलेटेड टिप्स दे रहा हूँ, तो जाहिर सी बात है कि मेरी वीडियो जो है उन्हीं लोग देखेंगे जो जिनका चैनल है, जो YouTube पे हैं, जो लाइफ में पैसा कमाना चाहते हैं, जो ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं, जो सक्सेस होना चाहते हैं। तो सबसे पहले आप ब्लॉगिंग कर रहे हैं या फिर आप टेक से रिलेटेड चैनल है या कुकिंग से रिलेटेड चैनल है या फिर किसी भी कैटेगरी में अगर चैनल है, तो आपको पहले ये पूछना होगा खुद से कि आपकी ऑडियंस कौन है, कौन से वो लोग हैं जो आपकी वीडियो को ज्यादातर देख रहे हैं। तो ये चीजें कैसे पता चलेंगी? मान लीजिए आपका चैनल नया है, ठीक है, आप कुछ वीडियो अपलोड कर रहे हो तो वहां पे तो सब्सक्राइबर है नहीं, तो आपको पता कैसे चलेगा कि मेरी ऑडियंस कौन है? तो इसके लिए आप जिस चैनल से इंस्पायर हुए हैं, आपने जिस चैनल को देख के अपना चैनल स्टार्ट किया है, उस पे जाइए और देखिए कि कौन सी वीडियो चल रही है और उस पे ऑडियंस किस तरीके के कमेंट कर रहे हैं। क्योंकि दोस्तों कमेंट से बहुत कुछ पता चलता है कि हमारी ऑडियंस क्या देखना चाहती है और हमारे ऑडियंस को क्या पसंद है। तो वो चीज़ें आपको सबसे पहले एब्जॉर्ब करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों जब तक आप एब्जॉर्ब नहीं करेंगे, चीज़ों को समझेंगे नहीं। अब मान लीजिए मुझे बाइक चलाना सीखना है और मैं डायरेक्ट गया और सोचूंगा कि मैं डायरेक्ट बाइक चला लूँ तो क्या मैं चला पाऊंगा?
नहीं चला पाऊंगा। उसके लिए मुझे क्या करना होगा, पहले मुझे ये समझना होगा कि क्लच क्या होता है, गियर क्या होता है, ब्रेक क्या होता है, ये सारी चीज़ें पहले मुझे समझनी होगी, उसके बाद ही मैं बाइक चला पाऊंगा। उसके बाद भी मुझे प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। लेकिन यहाँ पे क्या है कि बहुत लोग ये समझना ही नहीं चाहते कि भाई हमारी ऑडियंस क्या है, हमारा कंटेंट किस तरीके से चलेगा, मार्केट में चल क्या रहा है, इन सारी चीज़ों को एब्जॉर्व करते ही नहीं है। बस डायरेक्ट उनको ये लगता है कि वीडियो डाल दो, टाइटल डिस्क्रिप्शन टैग इस तरीके से डाल दिया और बस हमारी वीडियो जो है सो वायरल हो जाएगी। दोस्तों इन सारी चीज़ों के बाद भी कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है। ये एक स्ट्रैटेजी है, यहाँ पे आपको अपने दिमाग से काम लेना होगा, मार्केट को समझना होगा, उसके बाद आपको इम्प्लीमेंटेशन करना होगा, तब आप रिजल्ट देख पाएंगे। दूसरी चीज़, what do you want your audience to get from your content. आप यहाँ पे क्या चाहते हैं, आपकी ऑडियंस आपके कंटेंट से क्या उनको मिल रहा है। यहाँ पे आपको ये चीज को समझना बहुत जरूरी है कि जब आप वीडियो बनाते हैं, ठीक है, तो ये बात तो आपको पता है कि आजकल बिना फायदा के दुनिया में कुछ भी नहीं होता। जो भी लोग, मान लीजिए आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आपको भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मेरे वीडियो से फायदा हो रहा है, आपकी भी कहीं ना कहीं सेल्फिशनेस है। आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो आप सोच रहे हैं, आपके दिमाग में चल रहा है कि मैं इस वीडियो को देखूंगा, यहाँ से मुझे कुछ मिलेगा, कुछ ज्ञान मिलेगा, कुछ नॉलेज मिलेगी जिसको मैं इम्प्लीमेंट करके अपने लाइफ में सक्सेस होऊंगा, मैं अपने यूट्यूब करियर में सक्सेस होऊंगा, तभी तो आप ये वीडियो देख रहे हैं। और यहाँ पे सबसे बड़ी पॉइंट है कि जब लोग वीडियो बनाते हैं तो उसमें ये नहीं देखते कि हमारी ऑडियंस हमारे वीडियो को क्यों देखेगी, आखिर हमारे कंटेंट में ऐसा क्या है, मैंने उन्हें क्या दिया है जिससे वो हमारी वीडियो को देखेगी। अब मान लीजिए एक बात मैं आपको बताता हूँ कि मान लीजिए मैं कोई कॉमेडी वीडियो देख रहा हूँ, तो जाहिर सी बात है मैं इंटरटेन हो रहा हूँ, मैं हंस रहा हूँ, मुझे मज़ा आ रहा है, तभी मैं उस वीडियो को देख रहा हूँ। जब हम कोई कॉमेडी वीडियो देखते हैं और वो फालतू की होती है, उसमें कुछ मज़ा नहीं आता, तो हम उसे बंद कर देते हैं। या फिर मान लीजिए कोई मैं नॉलेजफुल वीडियो देख रहा हूँ जिससे मुझे कुछ सीखने को मिल रहा है, तो जब तक मुझे सीखने को मिल रहा है मैं उस वीडियो को देखूंगा। अगर वो फालतू की वीडियो होगी, कुछ सीखने को नहीं मिल रहा है, तो मैं उस वीडियो को बंद कर दूंगा। तो आजकल आपको ये सोचना होगा कि मैं जो कंटेंट बना रहा हूं, मैं जो वीडियोस बना रहा हूं, उससे लोगों को क्या फायदा हो सकता है, लोग मेरी वीडियो को आखिर देखेंगे तो क्यों देखेंगे। अगर आप ये बात नहीं सोचेंगे तो आपकी वीडियो कभी नहीं चलेगी। ये बात सोचना बहुत जरूरी है। कुछ लोग ऐसे ही वीडियो बना देते हैं, हाँ मैं यहाँ जा रहा हूँ, वहाँ जा रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ। अरे यार, आपकी वीडियो से कुछ नॉलेज भी तो मिलना चाहिए, या फिर लोग इंटरटेन भी तो होना चाहिए। ऐसे फालतू की आप वीडियोस बनाते जाओगे बनाते जाओगे तो उससे आपके ऑडियंस को कुछ मिलेगा ही नहीं, तो क्यों आपकी ऑडियंस आपकी वीडियो देखेगी, ये बताइए। अब यहाँ पे तीसरा सवाल है, what can you uniquely offer. जैसा कि मैंने आपको बताया अभी कि आप क्या अपने ऑडियंस को यूनिकली ऑफर कर रहे हैं, ये बात एक बहुत बड़ी पॉइंट है जो आप यहाँ पे देख रहे हैं। आप अपने ऑडियंस को क्या ऐसा दे रहे हैं जिससे आपकी ऑडियंस आपकी वीडियो देखी? आप कोई लालच दे रहे हैं, आप कोई इंटरटेनमेंट दे रहे हैं, आप कोई यूजफुल इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, आप ऐसा क्या दे रहे हैं जिससे कि आपकी ऑडियंस को आपकी वीडियो को देखना चाहिए? अगर आप वो चीज़ नहीं दे पा रहे हैं तो आपकी वीडियो कोई नहीं देखेगा, सिंपल सी बात है। तो दोस्तों ये सवाल खुद से पूछना बहुत ज़रूरी है। अब दोस्तों मैं यहाँ पे आपको एक और सवाल का जवाब देने वाला हूँ। मुझसे बहुत लोगों ने पूछा कि सर क्या हम इंस्टाग्राम पे जो शॉर्ट्स बना रहे हैं क्या हम वो यूट्यूब पे भी डाल सकते हैं, या फिर यूट्यूब पे जो शॉर्ट्स बना रहे हैं वो क्या हम इंस्टाग्राम पे भी डाल सकते हैं। तो दोस्तों मैं कोई किसी भी सवाल का जवाब देता हूं तो यहाँ पे ऐसे ही नहीं देता, बल्कि प्रूफ के साथ देता हूं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको दिखाता हूँ YouTube का YouTube creators India का ऑफिशियल चैनल। ये देख सकते हैं YouTube creators India का ऑफिशियल चैनल है, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि शॉर्ट वीडियो अपलोड की गई है। यहाँ पे मैं इस शॉर्ट वीडियो को अपलोड कर देता हूँ और इस शॉर्ट वीडियो को आप देख लीजिए, ठीक है। Stay ahead by jumping on shorts, ठीक है। इस शॉर्ट्स वीडियो को आपने देख लिया। अब मैं यहाँ पे YouTube के ऑफिशियल YouTube creators India के पेज को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ, इंस्टाग्राम पेज को। यहाँ पे देखिए इसे हमने ओपन कर दिया, ठीक है। अब इसे ओपन करने के बाद यहाँ पे आप सेम वीडियो देखेंगे, ये देखिए ये वही सेम वीडियो है, ठीक है, जो कि यूट्यूब ने खुद यूट्यूब ने अपने यूट्यूब चैनल पे भी डाला है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंस्टाग्राम पर भी यहाँ पे डाला हुआ है। अब दोस्तों आपको तो सिंपली इस चीज का जवाब मिल गया होगा कि हम क्या एक वीडियो को इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब पे दोनों जगह डाल सकते हैं या फिर नहीं डाल सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ कंडीशंस हैं। कंडीशंस क्या है? पहले आपको यूट्यूब पे अपलोड करना है, ठीक है, दूसरे बार में आपको इंस्टाग्राम पे अपलोड करना है या फिर आपको फेसबुक पे अपलोड करना है। कर आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कर सकते हैं, लेकिन जो प्रायोरिटी है, जो फर्स्ट में आता है उस पे आपको पहले अपलोड करना है। जैसे आपने यूट्यूब पे पहले कर दिया, फिर आपने इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, कहीं पे आप करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ पे कुछ लोग पूछते हैं कि सर क्या हम दूसरे की वीडियो उठा के वॉइस ओवर कर सकते हैं, हमारा चैनल मोनेटाइज हो जाएगा? तो ऐसे में मैं सिंपल कहूँगा कि नहीं, आपका कुछ ना कुछ कंटेंट पार्ट जरूर होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप दूसरों की वीडियो को इस्तेमाल नहीं कर सकते। फेयर कंटेंट में आप दूसरों की वीडियो को इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन पूरा वीडियो नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं। आपका 5 मिनट का वीडियो है तो उनका आप 30 सेकेंड या 1 मिनट का पार्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। शॉर्ट वीडियो अगर बना रहे हैं, अगर 1 मिनट की वीडियो है तो 20 सेकेंड का उनका होगा तो 40 सेकेंड का आपका पार्ट होना जरूरी है, प्लस में वॉइस ओवर होना जरूरी है, तभी आपका चैनल मोनेटाइज हो पाएगा। ये कुछ छोटे छोटे सवाल हैं जो मैंने इसी वीडियो में कवर करने की कोशिश की है। I hope आपको आपके सवालों का जवाब मिल गया होगा और ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से जरूर दबाइएगा ऐसे ही यूट्यूब रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।